ताके हर आने वाली नई वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिल सके जितनी रेमिडिज आप लोग के साथ शेयर करें वो इंस्टेंट रिजर्ट की है ये चमश मैंने आटे का दिया है आप बेशन भी रे सकते आप चावल काटा भी ले सकती है उसके बाद कोई सीपी ब्लीच क्रीम जो आप इस्तमाल करती है ये चमश लेंगे आदा टी स्पून अब इसमे ब्लीच का पाउडर लेंगे अगर आपकी स्किन संसितिव नहीं है तो एक टी स्पून आप ले सकती है ब्लीच की पाउडर का मैं यहाँ पे आदा टी स्पून लोगे थेक होगा जी इन दोन चीज़ों को अची तरह से मिक्स करना है आपने और अची तरह मिक्स कर लेना है ताकी ढोनें ज्वाण जीज़े जो है इसके क्यों में मिक्स हो जाएं कि अगर लुट के खुस्लस consecuti तोर पर पाउडर उसका दानें लगों तो वो ठीक नहीं होता, उसके बाद ऐलोवेरा जेल चाहिए आप फ्रेश ले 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 तो जबर दोस्त है कि तो उसका ज्यादा फायता होता है, अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो मैं कितने बहुत सारे ब्रैंक्स की मिल जाती है, आप उस्तमाल कर सकते हैं, आदा चमच मैंने ऐलोवेरा जेल का लिया है, अब तेनों चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इसके साथ एगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज जैसे कि मैंने पहले बताया कि ये इतके लिए हम स्पेशल शेरिंग जो है वो वीडियो आप अब हमने क्या करना है, इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद हमारे पास दूद की बलाई है, जब हम दूद को वाइल कर तो उसके उपर से जो क्रीम उतरती है, अगर वो नहीं है तो आप इसमें दूद भी शामल कर सकते हैं बड़ आप क्रीम ले मिला सकती है, और अगर सकी नायली है तो आप आटे की जगा पेशन के इस्तमाल कर सकते हैं, ये भी हमने इसी में बता दिया, अब हम चारों चीज़ों को चीज़ों से मिक्स करेंगे, और फाइनली हमने इसमें एक चीज़ और मिलानी है, जो कि आप लोग को नजर आ रही है वो हम इसमें मिलाएंगे संदल को, संदल की लखी का पौडर आपको पनफार से मिल जाएगा बहुत असानी से, हम इसमें आदा टे स्पून जो है, वो ये संदल का पौडर मिलाने है, अब बस हमारा नुसका बिल्कुल त्यार है, रेडी त्य अप्लाई है, तो हमने तमाम आपको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, और मिक्स कर लेने के बाद सिंक्री अपने गर्दन को वाश कर लीजे अगर नहीं, तो आप दूद जो है, वो कॉटन के साथ धूदा दूद, रोज वाटर जो है, वो अपने गर्दन पर लगाईए, और हाँ मजे के बाद कर लिया है, कि आप इसे अपने हाथों पाउं पर भी कर सकते हैं, वाट चेरे पर अप्लाई मात कर लिए इसको, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है, अलाकि हम डेरेक्ट भी जो है वो ब्लीच अप्लाई कर लेते हैं, लेकिन क्या आप लोगों परेशान हो जाना और अब इसे आपको नुक्सान नहीं होगा, तो आपका ये मास्क भी को त्यार है, इसे आपने जिस्ट अप्लाई करना है, और जब ड्राई हो जाए, अगर ड्राई होने का वेट नहीं करना, तो आप 25 मिनट के बाद इसको वाश करते हैं, शेरे के उपर से आप 15 मिनट डगों आपको मिल सके, अपने आयना से वीडियो बनाई गए, एक लाइप तो बनता है ना, और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में जुआरा कैसे पूड़ेंगे, तो इसका हर ये है जो आप हमारे सेमेल को सब्सक्राइब परनेंगे, और इस बैस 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 आप अपको कणे जिए इस तरह आहरे आने हो ये तो आप विडियो आप तफ़ास, आपको आपने अपने अभी तक हमारे सेमेल को सब्सक्राइब परनेंगे कि जिर्म फीडियो कि आपको कि आपको कारषियों कि